हेलो स्टुदेंट्स वेलकम इन यूर चैनल किंग टेकनो टोड़े भी डिस्कुस अबाउट दा क्याल सी दा सेगेंड पाट अपने देख लिया है यह भी हम लोग का वीडियो था लास्ट टाइम और इस बार वापस हम लोग चल रहे हैं क्याल सी पे और उसमें कुछ formulation, sorting data और इस तरह के कुछ और concepts देखेंगे तो आप लोग से request है कि पूरे वीडियो को देखेंगे कोई भी बीच में छोड़के मत जाना क्योंकि topic को discuss किया जाएगा और सही सारी चीज़ें जो है वो बताए जाएंगी और वीडियो के last में आपको बताएंगे कि कौन कौन सी च एक्जाम में आती है ओके तो इस वाज़े से पूरा वीडियो देखेगा आज आपके सामने कैलसी हम यूज करेंगे तो देखें कैलसी हमने लिखा open office कैलसी यह open हो रहा है कि कैलसी जो की spreadsheet होती है open office की है इस वाज़े से इसको freely use किया जा सकता है और देखें आपके सामने यह खुल करके आ गया इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि आप भी इसको और अच्छे से देखें तो हम लोग सबसे पहले इसमें एक tabulation form जो है वो create करेंगे और उसके बाद उसमें जो है हम लोग अपने formula add करेंगे ठीक है तो formula कौन कौन से हैं क्या क्या है वो चीज यानि roll number आप कह सकते हो तो यह 1, 2 इस तरह से किया आप चाहते हो कि इसी तरह से यह आगे की वर set हो जाए तो आपको क्या करना है इन दोनों को select करना है select करने के बाद यह जो यहां आपको छोटा सा black dot दिख रहा होगा जब इस पर लेके जाएंगे तो mouse cursor ऐसा हो जाएगा ठ जाएंगे अच्छा था ना इसी के साथ अब हम लोग दूसरा option यूज़ करेंगे जो की name का है name यहां पे कुछ students के name जो है वो यूज़ किया जाएंगे like आमेद आरुन आनिल प्रेंस काव्या पारुल पूजा स्ट्रेस अनीता अन्दिव्या ओके तो यहां 10 students जो है वो आपके सामने आ गए अब हम क्या करेंगे इन students को subjects provide कराएंगे और उसमें इनके marks दिये जाएंगे तो आपने English लिखा हिंदी Maths Science साइन्स स्स्स्ट टोटल ओके तो यहां पर इतनी चीज़े हैं अब यहां पर हम लोग इसमें क्या करेंगे माक्स जो है वो फीड करेंगे ठीक तो सबसे पहले यहां English में हम लोग marks देना चालू करते हैं इन marks को जो है out of 100 रखते हैं हम लोग तो marks जो है वो कुछ भी आपके आपर फीड कर सकते हो ठीक यह English के लिए हो गया यह Hindi इसी तरह से आपको भी फीड करना हो गए इनको अ-ग तो स्वारी देखें यहां पर डिलीट करने का option दे रहा है इसको बस okay कर दीजे यह डिलीट ओके यह डिलीट ओके डिलीट ओके एन डिलीट ओके ज्यादे ही marks हो गे थे उसको अब हम वापस से science में जाते हैं और यहां पे भी हम marks देना चालू करते हैं लास्ट सस्टी इसको भी हम लोग marks देना चालू करते हैं ओके चालू तो इतने marks तो हमने दे दिये टोटल है तो वह calculation में आएगा और वह सारी चीजें जो है वह वैसे set की जाएंगी ठीक तो यह सारी चीजें देखिए आपके सामने एक tabulation form में हमने फीड कर दिया है अब अपनी इस फाइल को save कर देता है यहां पर आप देखिए यहां अंटाइटल बन दिख़रे इसको अंतलब फाइल शेव नहीं है तो फाइल पे क्लिक करना है फाइल को save करना है हम save as पे गए file सामने आ गई document में file save होने वाली है और यहाँ पर student marks calc लिख करके enter कर देंगे जैसे यहाँ पर enter करते हो file देखे यहाँ पर लिख के आ गई student marks calc.odius .odius जो है वो calc का extension name होता है तो यह चीज़ें आपके सामने आ गई देखे यहाँ पर आपके पास name थे इस name को आपको set करना है तो आप इसको इस तरह से भी set कर सकते हों यहाँ आप देखे दे रहा है search to the beginning of the seat do you want to continue तो yes search key not found तो यह है अब हमको क्या करना है इसमे different different features आपको मिलने वाले हैं यहाँ पर आपका एक seat जो है वो तयार हो गया है अब आपको सबसे पहले इसमें क्या करना है जो आपके selected portion है आप उसको use करोगे ठीक है तो अब हमनों क्या करेंगे आपको सबसे पहला option मिलेगा sorting का sorting जो होती है वो ascending और descending दोनों portion में होती है तो ascending portion पे अगर हमको काम करना है तो हम क्या करेंगे इसको select कर लेते हैं जिसको भी आपको ascending descending करना है आपको काम कर सकते हो तो यहाँ पे इसने आपने आमित अरुन अनिल प्रिंस का पर आप देख रहे हो कि यहाँ पे जो है वो ascending order में portion नहीं है तो ascending order में इसको set करना है तो कैसे set करोगे आपके बास दो option आते हैं देखिए यहाँ पे पहला option है ascending का और यह दूसरा option है descending का तो sorted होने के लिए यहाँ पे sorted का मतब होता है क्रम यानि alphabetical पहले A फिर B फिर C इस तरह से करते हुए चलेगा ठीक ना तो यह चीज़े जो है वो sorting में आ जाएंगी तो यह portion जो है वो हमको use करना है अब क्या करना है हमको इसको click करना है हमने select कर लिया है select करने के बाद इसको click कर देंगे जैसे इसको click करते है आप देखो यहाँ पे current selection portion आ रहा है टिक extend selection portion आ रहा है तो हम current selection में जाएंगे तो यह particular इतने को ही sort करेगा extend कर देंगे तो यह इसके according सब को sort कर देगा तो हम सिर्फ current selection पे अभी जा रहे हैं हम इसको click कर दिये देखें click करते ही अमित, अनिल, अनीता, औरुन यानि A से सुरू होने वाले जो name थे वो पहले आ गए फिर A, B, C, D में D आया, फिर K आया, फिर P आया, फिर Yes आया टेक ना तो यह sorted हो गया ascending order में if you want to do this in descending order then you should click on this button ओके यहाँ पे आपको click करना है current selection पे जाना है और आप देखो, यहाँ पे यह चीज़ जो है वो वापस से सेट हो गई यह first selection को छोड़ता है इस वज़े से उसको छोड़ करके बाकी सब पे काम कर गया अगर आपको ऐसा काम करना है तो आप यहाँ से select कर लो और select करने के बाद फिर आप इस पे चले जाओ और इसको current selection पे कर लो अब आप देखो, वो अमिद भी नीचे चला गया ठीक है? तो यह चीज़ जो है, वो descending order में आ गई बात समझ में है और अगर इसी चीज़ को आपको फिर से वापस ascending में करना है और extend selection करना है तो क्लिक करते ही, आप देखो कि numbers के साथ साथ यह सारे जितनी भी चीज़ है, sorry name के साथ साथ यह सारे numbers भी जो है वो change हो गए तो यह extend selection था, जिसकी ज़से ऐसा हो गया तो यह portion जो है, वो हम छोड़ते हैं और वापस अपने position पे आते हैं तो यह हमारा एक portion था और आपको हमने बता दिया कि sorting क्या होती है I hope कि आपको यह चीज़ समझ में आ गई हो अब बात आती है formula की ठीक ना, तो formula अगर normally आप कोई calculation करना चाहते हो तो आप equal symbol को use करो ठीक है, अगर आप चाहते हो कि यह 48 और यह 65 आपस में minus हो जाएं तो subtract करने के लिए 65 बड़ा है और 48 छोटा है, 65 पे click करना है, देखिए click करते ही D11 अपने से लिख के आ गया, यहाँ पे click कर दीजिए minus लगा दीजिए और वापस से इस पे click कर दीजिए C11 यह आ गया यह D11 और C11 cell address होते हैं, देखिए यह D है और यह वाला position 11 का है, तो इस वज़े से D11 जो है, वो इस cell पे था, और C11 यहाँ पे है, क्योंकि यह C यहाँ पे है और यहाँ 11 दिख रहा है तो यह चीज़ जब आ गई, आप enter करोगे देखो आप 65 पर 48 माइनस करोगे, तो 17 आपके सामने आएगा ठीक, तो इस तरीके से आप calculation कर सकते हो cell address के थूँ, आप चाहो तो direct value भी दे सकते हो आप वो value देनी है, तो आप क्या करोगे यहाँ आपके करोगे, इक्कोल टू 50 माइनस 25 और आपके सामने result 25 आ जाएगा तो इस तरह से हम लोग calculation करते हैं, जो कि cell address पे होती है, और इस तरह से values आपको मिल जाती है, ठीक है, तो cell address पे भी आप काम कर सकते हो, और आप क्या कर सकते हो, आप इसको direct value पे भी काम करा सकते हो तो इस तरीके से आपको अलग-अलग concept मिल जाएंगे करेंगे, यहां से लेकर के, यहां तक के cell address का, ठीक, तो इसके लिए आपको formula लगाना होता है equal to sum, यह sum formula होता है, इस पे आपको bracket लगाना होगा, bracket लगा करके आप दोको इसका address क्या है, c2 तो हम लिखेंगे c2 उसके बाद colon का use किया जाता है और इसके बाद आप लिखोगे g2 तो यह हो गया g2 इसको in bracket करोगे और यहां से enter करोगे आप दोको यह 285 जो है वो इनका addition आपको मिल गया है, ठीक, आप इसको count करना बैठ करके, तो आपको दिखेगा कि 285 जो है, वो truly calculated value है ठीक, तो यह वाली चीज़े जो है वो इस तरह से आपको समझ में आ गई इसके बाद आप इसको जो है वो drag करतेंगे drag करने के बाद इसको हम लोग अभी use करते है ठीक ना, इसको drag करेंगे तो drag करते ही इसकी totaling जो है, वो आपको मिल जाएगी आपको बस इसको नीचे की वो drag करते चले जाना है जैसे आपनी इसको नीचे की वो drag करते चले जाएंगे आप देखोगे कि ये सब अलग-अलग values दिखने लगी है cell addresses जो है, वो change हो गई है तो इसके formula में ये भी एक बहुत अच्छा point होता है कि जब आप cell address पे काम करते हो और आप drag कराते हो ये automatically next cell को select करता है अब आप देखो इसको click करते ही यह यहाँ पे दिखा रहे है, यह blue arrow दिख रहे है तो यह blue arrow जो है, यह दिखा रहे है कि यहाँ से यहाँ तक की value इस जग़ पर use की गई है इसी तरह से यहाँ पे दोबर click कर लिजे आप देखो यहाँ से ले करके यहाँ तक की value यहाँ use की गई है तो यह better point है जब आप यह काम करते हो और आप इसको easily use करता होगे ठीक ना, तो यह भी cheat आप कर सकते हो अभी कुछ students यह बोलेंगे कि हमको sir इसमें अलग-अलग cell को add करना है ठीक तो वो कैसे करें equal to sum करना है ठीक formula आपको use करना है cell address आपको find out करना है like e2, f4 in bracket यहाँ पर देखके एक error आगया और यह portion जो है गरबड हो गया है थोड़ा सा, ठीक ना यह semicolon जो है वो use करेगा और semicolon यूज करते ही वहाँ पर हमने कॉमा लगा दिया था वो थोड़ी सी गरबड़ी हो गयती ठीक ना, आप देखो यह दो value जो है e2 और f4 यह दोनों चीज जो है वो यहाँ पर use हो गई actually क्या होता है कि spread sheet open office है और Microsoft Excel है Microsoft Excel की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पर calculation कॉमा के थूँ होती है ठीक और यह open office है open office में calculation जो है वो semicolon के थूँ हो रही है ठीक ना, तो यह वाली चीज जो है बस थोड़ा सा differ होती है तो वो जो कॉमा वाला operation था वो भी run करेगा लेकिन वो थोड़ा सा different portion पर run करेगा यानि वो Microsoft Excel टीम पर जो है उस पर वो काम करता है न की यहाँ तो यह चीज आपको समझ में आ गई formula आप आपने देखे ठीक, तो इस तरह से आप different formula जो है वो set कर सकते हो अपने portion में और उसका जो result आता है वो आप result देख सकते हो तो इस तरह की बहुत सारी चीज आपको यहाँ पर मिलने वाली है ठीक, आप इन चीजों पर थोड़ा सा use करिएगा ठीक, अभी हम लोग चल रहे है next option पर जो की है chart तो यह chart जो है वो हमनों को यहाँ पर use करना है और use करने के लिए क्या करना है हमको हमको एक area select कर लेना है तो suppose कि हमने इतने को select कर लिया है यहाँ से select करते ना तो यह हमने इतना select कर लिया है insert में जाएंगे, chart portion पर जाएंगे ठीक, अब देखिए आपके सामने chart बन करके यहाँ आ गए ठीक, तो chart आपको अलग-अलग तरीके से मिल सकते हैं तो chart का type है, chart का type देखें, यहाँ पर column है column आपको इस तरह के दिख रही है अगर आप चाओ तो इस तरह से भी ले सकते हो यह अलग-अलग तरह के chart बन रहे है यह column chart में है यह bar chart है, जो कि इस तरह से बनता है ठीक, फिर pie chart है जो कि इस तरह से बनेगा इसके बाद area chart है जो कि यह format यूज करता है इसके बाद आप देखो यहाँ यह line chart है जो कि इस तरह से use होगा ठीक, तो आप यह देख लो कि आपको कौन सा वाला chart बनाना है यह scatter chart होता है जो कि इस तरह से use किया जता है ओके, फिर bubble chart है जिसका format इस तरह का दिखता है फिर net chart है जो कि इस तरह से दिखेंगे तो यह chart होते है जो कि आपके graph को show करने के लिए use किया जाते है तो अगर आपको सब पर different use भी होता है ठीक ना, अगर आपको लगता है कि आप अलग-अलग तरह के portions को use करना चाहते हो chart के, तो आप यहाँ पे देख लो आपके पस बहुत सारे option मिलेंगे यह last time column and line chart है आप इसको भी use कर सकते हो ठीक, तो यह अलग-अलग portions आपको मिल रहे है chart के, आपको जो भी अच्छा लगे आप उसको use कर सकते हो यहाँ पे इन सब chart का अलग-अलग जगह पे अलग-अलग organization में इसका different-different use होता है तो आपने यह सब देखा यहाँ पे देखे number of lines दिख रही है key one दिखनी है टिक ना bubble charts में area chart में, सब के अपने अलग-अलग portions आ रहे हैं तो यह वाली चीज़ें जो हैं वो हमको यहाँ पे मिल रही है यह देखे 3D look जो है वो आपके यूज़ करना है आप चाहो तो select कर सकते हो तो आप यहाँ click कर लो click करने के बाद आप इस जगह से इस जगह के portion को select कर सकते हो जब पूरा select कर लोगे तो range create हो जाएगी ठीक और उस तरह से चीज़ें देखे अब आपके सामने आना चाहलो हो जाएंगी ठीक ना डेटा सिरीज आपने डेटा सिरीज देए दी थी यहाँ पर देखे इंग्लिश हिंदी मैथ साइंस सबका दिख रहा है portion ठीक तो यह सब चीज़ें यहाँ अल्रडी मौजूद है चार्ट एलिमेंट आप टाइटल देना चाहो तो यहाँ पर आपना नाम दे सकते हो यहाँ जो भी आप देना चाहो तो आप यहाँ पर माक शीट लिख दो चोगी mark sheet के लिए आप बना रहे हो subtitle तो आप यहाँ पे subtitle half yearly दे दू यह mark sheet है जोगी half yearly की है x axis पे x लिख दो y axis पे y लिख दो और z axis पे z लिख दो ठीक तो यह portions जो है वो आपके सामने आ गया अब आपको क्या करना है इस पे वापस से finish option अब चुकि next option नहीं है तो आप इसको finish कर देओ ठीक लिजएंड जो है लिजएंड देखे किसको बोलते हैं यह वाला जो portion है इसको लिजएंड बोला जाता है ठीक है तो आप इसको कहा रखना चाहते हो left में रखना चाहते हो तो वो left portion में चला जाएगा ठीक टॉप पर रखना चाहते हो तो वो top पर चला जाएगा ठीक तो यह portion देखिए आपको अलग से आगया देखो यहां पर यह portion आगया ठीक ना तो यह लिजएंड है आप जहां रखना चाहते हो रख सकते हो तो हम इसको left में कर लेते हैं और last में इसको finish कर देते हैं ठीक है तो finish करते ही आप देखो यह chart हमारा बन करके सामने आ गया है अब इस chart को आप देख सकते हो यह आपके जो data representation थे उसी के लिए बने हुए है ठीक ना तो यह चीज जो है वो देखिए आपका यह portion बना हुआ है उसी के लिए यह chart बन करके तयार को है ठीक तो I think आपको यह चीज समझ में आ गई होगी कि chart जो है वो आप इस तरह से represent कर सकते हो ओके अब वापस से इसको delete कर लेते हैं चार्ट को तो यह आप देखो यह portion जो है आपके chart के थे इसको थोड़ा सा नीच कर लेते हैं ठीक चलिए वापस अपनी जिगप पर आ गया हम लोग यह है portion फिर से इसमें कुछ और points है जिनको हम लोग करनी है तो वो कैसे करेंगा अब जैसे यहां पर 85 है आपको लगता है कि नहीं 85 नहीं आपको यहां पर लिखना था 84 ठीक तो आप डिरेक्ट इसमें 84 type कर दो और 84 करते ही वो खुद से change हो जाएगा ठीक लेकिन बात आ रही थी replace करने की तो जैसे यहां पर अरुन है हम इसको अरुना बनाना चाहते है ठीक अब अगर हम इस पर direct write करेंगे तो क्या होगा अरुन खुद से delete हो जाएगा ठीक और हमको पूरा का पूरा अरुना लिखना पड़ेगा लेकिन हम चाहते हैं कि ऐसा है कि हम इस जगह पे बस ए लिखें तो यह कैस हैं जिससे हम लोग क्या है उसको replace कर सकते हैं और कुछ भी changes कर सकते हैं ठीक तो यह सब चीजें इस तरह से हमको मिलने वानी हैं ओके आप इसको delete कर सकते हो replace कर सकते हो तो यह overall बहुत अच्छी चीजें आपके सामने आ गई हैं जिससे आप यह काम कर सकते हो अगर कोई डबल portion है जो कि हमारे लिए यहां पर बहुत useful है और हम इसको easily कर सकते हैं ठीक इसके बाद हमारी पुरी worksheet है इसके हम अगर कुछ formatting करना चाहें तो हमको अगर particular range पर formatting करना है तो हमको select कर लेना है format option पर जाना है और यहां पर different formatting है जिससे आप उसको और भी अच्छा बना सकते हो जि चीजें खुब सूरत दिखेंगे ठीक तो यह बहुत सारे formatting option है जिसको आप यहां पर यूज कर सकते हो मर्सल है शीट है रो है सेल है ठीक तो ऐसे बहुत सारे options यहां पर आपको मिलने माले है अगर आप चाहो तो यहां पर यहां से भी direct यूज कर सकते हो इसकी properties देखिए आ आप aerial black कर लोगे तो सारे के सारे जो हैं वह इस तरह के हो जाएंगे ठीक आप बोल्ड कर लोगे तो वह अलड़ी बोल्ड तो है ही aerial black टेक ना italic कर दो तो तिर्शे भी हो जाएंगे अगर इसके out borders रखना चाहो तो out border भी रख सकते हो ठीक ना तो यह सब चीजें जो है वह आप portions बस आप use करो देखो कितने वह सुन्दर लगने लगेंगे ठीक ना tables जो है वह खुद अच्छे लगने लगते हैं ठीक ना अगर आप border की color coloring करना चाहते हो तो coloring भी कर सकते हो तो यह overall बहुत सारे features हैं जो कि हमारे Kelsey में बहुत helpful हैं हमारे लिए और हम लोग बहुत ही अच्छी चीजें जो हैं वह यहाँ पर design कर सकते हैं इसके बाद अगर आपने अच्छी सा design कर लिया है तो फिर आपको क्या करना है इसको print out लेना है तो print out लेने के लिए आप control P का use कर ल XPS document है OneNote है अगर हमारे बस printer होता तो printer भी यहीं दिख रहा होता हम उसको select करते और print पे क्लिक करते और print out निकल जाता तो students इस तरह से chapter 8 जो है वो आपका यहाँ खत्म हो रहा है और यह सब चीजे जो है जो chapter 8 की थी वो सरी चीजे जरूरी है आपके exam में यह सब कुछ आ सकते तो इन चीजों को आपको अच्छा से याद करना होगा ताकि आप इसको paper में अच्छा से लिख पाओ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको like करिएगा subscribe करिएगा चैनल को और comment जलूर करिएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी तब तक के लिए have a nice time